हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो रुहेलखंड यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप अंडर ग्रेजुएट कोर्स के स्टूडेंट्स हैं और आपकी परीक्षाएँ वार्षिक हो रही हैं, यानी कि एक साल में एक बार एग्जाम हो रहे हैं, तो आप वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए और इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, ताकि सभी स्टूडेंट्स को इस बारे में जानकारी मिल सके। क्योंकि कई सारे स्टूडेंट्स के लगातार अलग अलग कमेंट्स आते हैं, अलग अलग मैसेजेस आते हैं, तो सभी को अलग अलग रिप्लाई करना यहाँ पर पॉसिबल नहीं होता है, अलग अलग बताना पॉसिबल नहीं होता है। इसलिए हमने एक ही बार में जितने भी भाई बहन हैं सभी के लिए यहाँ पर जानकारी दे दी है कि अगर आप बीए, बीएससी या बीकॉम के स्टूडेंट्स हैं और आपके वार्षिक परीक्षाएं एनुअल एग्जाम हो रहे हैं, जिन परीक्षाओं के अभी एग्जामिनेशन फॉर्म फिल किए जा रहे हैं, ठीक है, पच्चीस अप्रैल लास्ट डेट है उन परीक्षाओं के फॉर्म फिल करने की, तो अगर आपकी वो परीक्षाएँ हो रही हैं बीए, बीएससी, बीकॉम के स्टूडेंट्स के लिए, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। कई सारे स्टूडेंट्स के मैसेजेस और कमेंट्स आते हैं कि जो इन्वायरमेंटल साइंस का पेपर है वो कौन सी ईयर में देना होता है, ठीक है। इसी तरह से जो स्पोर्ट्स एंड फिजिकल एजुकेशन के ये वाला जो आपका पेपर है ये आपको कौन सी ईयर में देना होता है। तो इन दोनों पेपरों में स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन रहते हैं। अभी तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी स्टार्ट हो चुकी है, जो नए स्टूडेंट्स हैं जिनके सेमेस्टर सिस्टम से एग्जाम हो रहे हैं उनके लिए वीडियो बिल्कुल नहीं है, कृपया वो स्टूडेंट्स से इस वीडियो को ना देखें, ठीक है। जिन स्टूडेंट्स की वार्षिक परीक्षाएं पहले होती थी और अभी एक दो साल और आगे होंगी, ठीक है, वो कुछ स्टूडेंट्स रह गए जिनके अभी एग्जाम फॉर्म फिल किए जा रहे हैं, ठीक है, तो उन स्टूडेंट्स के लिए वीडियो है, ठीक है। एनईपी वाले स्टूडेंट्स इस वीडियो को बिल्कुल ना देखें। तो वार्षिक परीक्षाओं में आपके दो पेपर होते हैं अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में, ये दोनों पेपर ऑप्शनल होते हैं, यानी कि ऑब्जेक्टिव होते हैं, ठीक है। इनके जो मार्क्स हैं वो आपके मार्कशीट में ऐड नहीं किए जाते हैं, यानी कि इंक्लूड नहीं किए जाते हैं, लिखे हुए जरूर आते हैं लेकिन मार्कशीट में इनके जो मार्क्स हैं वो ऐड नहीं किए जाते हैं। तो एक पेपर होता है आपका इन्वायरमेंटल साइंस का, दूसरा होता है स्पोर्ट एंड फिजिकल एजुकेशन का। तो सभी स्टूडेंट्स बिल्कुल एक बार में अच्छे तरीके से आप समझ लें, चाहे आप बीए के स्टूडेंट्स हों, बीएससी के स्टूडेंट्स हों या बीकॉम के स्टूडेंट्स हों, तीनों कोर्सेज के बारे में एक ही बार में बताया जा रहा है। कोई स्टूडेंट्स अलग से कमेंट ना मारे कि मैं प्राइवेट स्टूडेंट्स हूँ या मैं रेगुलर स्टूडेंट्स हूँ, ठीक है। सभी के लिए ये चीज़ बताई जा रही है, चाहे बीए के स्टूडेंट्स हों, बीएससी या बीकॉम, चाहे प्राइवेट हो या रेगुलर, ठीक है। सभी स्टूडेंट्स को इन्वायरमेंटल साइंस का जो पेपर है वो तीन साल में एक बार देना होता है। जैसे कि आप फर्स्ट ईयर पास करते हैं, आप सेकेंड ईयर पास करते हैं और आप थर्ड ईयर पास करते हैं, चाहे आप फर्स्ट ईयर में दे दें, चाहे सेकेंड ईयर में, चाहे थर्ड ईयर में। इन्वायरमेंटल साइंस का जो पेपर है वो तीनों साल में से किसी भी एक साल आप दे सकते हैं और तीनों साल में से किसी भी एक बार आपको वो पेपर पास करना कंपलसरी है। अगर आप तीनों में से किसी भी एक साल उस पेपर को नहीं देते हैं या पास नहीं कर पाते हैं तो उस कंडीशन में आपको मार्कशीट और जो डिग्री है वो नहीं मिल पाएगी। ये आप अच्छे से समझ लीजिए। इस मार्कशीट, इस रिजल्ट में भी आप देख सकते होंगे जो इन्वायरमेंटल साइंस का पेपर है वो एक बार क्लियर किया हुआ है। यहाँ पर ये देख लीजिए क्लियर है, ठीक है, केवल एक ही बार है, ठीक है। इसी तरह से अब बात कर लेते हैं स्पोर्ट एंड फिजिकल एजुकेशन की। इन्वायरमेंटल साइंस का डाउट आपको क्लियर हो गया होगा। तीन सालों में से किसी भी एक साल आप पेपर दे सकते हैं, चाहे आप फर्स्ट ईयर में दे दें ये पेपर, चाहे सेकेंड ईयर में, चाहे फाइनल ईयर में। रेगुलर और प्राइवेट दोनों के लिए सेम रूल है। इसी तरह से स्पोर्ट एंड फिजिकल एजुकेशन का ये जो पेपर होता है, ठीक है, ये भी ऑब्जेक्टिव होता है सेम टू सेम इसी तरह से। ये जो पेपर होता है स्पोर्ट एंड फिजिकल एजुकेशन का, ये पेपर सभी स्टूडेंट्स को चाहे रेगुलर हो या प्राइवेट तीनों साल देना कंपलसरी होता है। B A B S C और बी कॉम तीन साल के कोर्स होते हैं, एक फर्स्ट ईयर होता है आपका, दूसरा सेकंड ईयर में आ गया, तीसरे ईयर थर्ड ईयर यानी कि फाइनल ईयर में आ गया। तो फर्स्ट ईयर में भी आपको स्पोर्ट एंड फिजिकल एजुकेशन का पेपर पास करना है, सेकेंड ईयर में भी आपको ये पेपर पास करना है और थर्ड ईयर में भी ये पेपर आपको पास करना है। कई सारे स्टूडेंट्स का एग्जाम फॉर्म फिल कर रहे हैं, उनके अब डाउट कोर कंप्लीट हो गए होंगे, डाउट जो है वो क्लियर हो गए होंगे। जब आपको तीनों जो पेपर आपको तीनों बार पास करना है तीनों साल, ठीक है, उसे आप एग्जाम फॉर्म में तीनों साल फिल करेंगे, ठीक है, उस पेपर को तीनों साल आप चूज़ करेंगे। जो पेपर आपको एक बार फिल करना है यानी कि एक बार जिस जिस एग्ज़ाम को देना है इन्वायरमेंट को, उसे आप किसी भी साल एक बार चूज़ करके एग्ज़ाम फॉर्म में एक बार चूज़ करके उस पेपर को किसी भी एक साल आप उसे दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आप अच्छे से समझ गए होंगे। और ये जो स्पोर्ट एंड फिजिकल एजुकेशन का पेपर है ये आपको तीनों साल देना होता है और तीनों बार आपको पास करना होता है, यानी कि ये क्लियर करना होता है तीनों बार। देख लीजिए यहाँ पर लिखा हुआ है स्पोर्ट एंड फिजिकल एजुकेशन का स्टेटस है फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर, तीनों ईयर में ये पेपर क्लियर किया हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते होंगे। और जो इन्वायरमेंट का पेपर है वो केवल एक बार यहाँ पर क्लियर किया हुआ है। ये स्पोर्ट्स एंड फिजिकल एजुकेशन एक बार यहाँ पर लिखा हुआ है, तो ये फाइनल ईयर के मार्क्स लिखे हुए हैं। बाकी फर्स्ट ईयर में भी इनका क्लियर है, सेकंड ईयर में भी क्लियर है और थर्ड ईयर में भी इनका ये क्लियर है। दोनों में से अगर कोई भी पेपर आप किसी भी एक साल छोड़ देते हैं, ठीक है, जैसे कि इन्वायरमेंटल साइंस का पेपर अगर आपने पास नहीं किया तीनों में से कोई भी एक साल, ठीक है, और ये आप पास नहीं कर पाए तो आपको मार्कशीट या जो डिग्री है वो यूनिवर्सिटी की तरफ से प्रोवाइड तब तक नहीं कराई जाएगी जब तक आप इसे पास नहीं कर लेंगे। चाहे आप दोबारा से special permission exam form fill करके इस पेपर को क्लियर कर सकते हैं। कई सारे स्टूडेंट्स के कमेंट्स आते हैं कि ये जो पेपर है ये हमसे छूट गया और इन्वायरमेंट का वो इम्प्रूवमेंट का एग्ज़ाम हमने दिया वो भी हम नहीं दे पाए या फेल हो गए, कुछ भी हुआ फिलहाल अब ये पेपर कैसे क्लियर होगा, तो उसके लिए आपके एग्जाम फॉर्म आते हैं special permission exam form, special permission exam form नाम यहाँ नाम आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये फॉर्म आता है आपका स्पेशल परमिशन, ठीक है, स्पेशल परमिशन एग्ज़ाम फॉर्म। वो फॉर्म जब भी आएगा आपको अपने कॉलेज से पता करना होगा, यूनिवर्सिटी से पता करना होगा। जैसे ही फॉर्म आता है हम वीडियो के माध्यम से भी आपको जानकारी देते हैं, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये दोनों पेपर आपको इस तरह से क्लियर करना होते हैं जैसे कि वीडियो में बताए गए हैं, ठीक है। अगर आप ये पेपर पास या क्लियर नहीं करते तो यूनिवर्सिटी आपकी जो डिग्री है वो होल्ड कर देती है, फिर चाहे आप रोते रहिए कुछ भी करते रहिए, जब तक आप इन पेपर्स को क्लियर नहीं करेंगे आपकी जो डिग्री है वो आपको नहीं दी जाएगी। और दूसरी बात, इन पेपरों के जो मार्क्स हैं वो आपकी मार्कशीट में इंक्लूड भले ही नहीं किए जाते हों, लेकिन ये पास करना कंपलसरी है, कंपलसरी क्वालिफाइंग एग्जाम है, दोनों कंपलसरी क्वालिफाइंग पेपर्स हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपके मन में इन पेपरों के संबंध में कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। बाकी अगर कोई भी डाउट है तो अपने कॉलेज में कांटेक्ट करके जानकारी ले सकते हैं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.